हेलो एब्रीवन, स्वागते आप लोगों का मेरी यूटूब चैनल LWD जॉब में तो मेरे चैनल पर आप लोगों को जितनी भी सरकारी सिक्षक भरती के अड़टीजमेंट जारी किये जाते हैं या फिर ऐसे डिपार्टमेंट की वेकेंसी जिसकी सूचना स्टूडेंट तक नहीं पहुंचती है आप लोगों को समय पर सूचना मेरे द्वारा दी जाती है ताकि आप लोग आविदन समय पर कर सकें तो यदि आप चैनल पर पहली बार आएं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल कर लें क्योंकि कुछ समय से यूटूब की तरफ से जो है समय पर नोटिफिकेशन नहीं भेजा जा रहा है जिस वज़े से बहुत सारे वीडियो जो भी बनाए गए हैं जौब से समबंदित समय पर आप लोगों को सूचना नहीं मिल पा रही है लास्ट डेट जो है वो निकल जाती है उसके बाद जो है सूचना पहुंसती है तो ऐसे मैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लेटेस्ट वीडियो जो है वो आप देखते रहें हो सकता है आपके राज्ये की आपके नस्दी की स्कूल की वेकेंसी रही हो आपके सब्जेक्ट की काफी अच्छी और अंतिम डेट निकलने से के बाद जो है आप लोगों क दुख हो तो इसलिए जो है चैनल को सब्सक्राइब करें बैल बटन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि समय पर सूचना मिल सके बाल भारती सिक्षक भरती का रेगुलर पोस्ट के लिए विग्यापन जारी किया गया है बाल भारती पप्लिक स्कूल रोहिनी से वेक है और भी कई पोस्ट है जो की नोटिफिकेशन में देखेंगे तीस मार्च जो है अंतियम टिथी है एज, सैलरी, एस पर गौर्मेंट रूल्स के अकॉर्डिंग आप लोगों को यहां पर मिलती है इसके अलावा जो है अदर अलाउंसिंस भी जो है गौर्मेंट रूल के अ मिलते हैं तो चलिए देख लेते हैं नोटिफिकेशन आविदन की कोई भी फीज नहीं लगेगी, फ्रैशर बिलकुल एलिजिबल है, कोई भी अनुवव यहां पर नहीं मांगा गया है तो मेन वेबसाइट पर आएंगे बाल भारती पप्लिक स्कूल रोहिनी करियर सेक्शन पर आप लोगों को आना है, PZT Commerce की वेकानसी है, M.com और B.ED मांग रहे हैं, PZT English में Master Degree आपकी इंगलिस में हो और साथ में B.ED, TZT English की है जिसमें BA English Honors वाले या फिर MA English से आपने किया है, साथ में B.ED और C.T.E. भी TZT के लिए चाहिए, TZT Science के लिए B.SC Honors या फिर M.S.C. किया है किसी भी सब्जक्ट में उसके साथ में BA और CTET, TGT dance के लिए degree या diploma आपका मांगा गया है dance में, TGT music instrumental की vacancy है इसमें भी degree diploma मांग रहे है music में, next assistant teachers के लिए जो है arts और science वाले apply कर सकते हैं, यहां पर B लिखना भूल गया है साइध, type नहीं हुआ है, BA या BSC साथ में BA और CTET वाले, special educator के लिए diploma special education में, या BA in special education में, counselor की vacancy है, तो master degree psychology में मांग रहे हैं, या फिर child development, उसके साथ में diploma आपके पास होना चाहिए, guidance and counseling का जो one year का रहता है, junior accounts officer के लिए bachelor या master degree accounting में, computer assistant की vacancy है, degree या diploma in computer hardware and networking, age, salary and other allowances as per government rules, तो सरकारी नियमों के अनुसार ही जो है वेतन रहेगा, यानि PZT के teachers के हम मान सकते हैंगे, 70,000 से 80,000 के बीच में ही रहने वाली है, जिस तरीके से DPS में रहती है, application form आप लोगों को ये जो हम पढ़ रहे हैं, उसी के नीचे जो है आप आएंगे, तो teaching staff application form और non-teaching staff application form आपको मिलेगा, उसके बाद देखें, incomplete form will be rejected, पूरा fill करना है, अभी हम देखेंगे उसे fill कैसे करेंगे, only shortlisted candidate will be called for interview, exam नहीं है, केवल interview है, the school reserve the right to treat any post deemed cancelled, submit the duly filled application form at the school reception, latest while 30 March 2024, 8 बजे से 10 बजे तक, 30 March तक आप लोग apply कर दे, teaching staff application form open करके देख लेते हैं, तो ये जो है application form है, teaching staff के लिए और non-teaching staff के लिए जो है, अलग है, तो बिल्कुल general चीजे हैं, सामानने हैं, आप लोग email address और mobile number जो है, वो बिल्कुल सही से दें, क्योंकि अगर shortlisted किया जाता है, तो उसी से जो है आप लोगों को information मिलेगी, academic qualification जो है, बिल्कुल सही सही भढ़ना है, professional qualification, B.A.D. ही जो है मांग रहे हैं, seat air to qualification, paper 1 या paper 2 आप यहाँ पर करेंगे, teaching experience जो है, वो बिल्कुल मांग नहीं रहे हैं, लेकिन अगर किसी के पास है, तो mention जरूर करें, computer की knowledge अगर है, तो यहाँ पर टिक कर दें, please deposit self-attested photo copies of class 10th, 12th, जितने भी अपने आपके पास जो degree, educational qualification है, वो सारी चीज़ें आप लोगों को साथ में, जो है, attached कर देनी है, application form के साथ में, ठीक है, तो यह सही से जो है, fill करना है आप लोगों को, आपको shortlisted करते हैं, तो आप लोगों को information जो है, बिल्कुल, email के द्वारा, या फिर आपने phone number दिया है, उसके द्वारा आप लोगों को मिलेगी, काफी अच्छा जो है, यहाँ पर vacancy रहती है, तो यदि आप यहाँ सिक्षक बनना चाते हैं, तो समय से पहले जो है, आविदन कर दें, non-teaching staff के लिए application form अलग है, बाल भारती पब्लिक स्कूल रोही नी, यह कहाँ है, डैली में है स्कूल, यह main website का link है, आप लोगों को वीडियो के नीचे है, description box में, यह link जो है, वो बिल्कुल हर वीडियो के नीचे मिलेगा, जितनी भी vacancy जारी होती है, thank you.